घर में जब गेस्ट आने वाले होते हैं तो सोचते हैं कुछ ऐसी चीज़ बनाएँ जो बनाने में भी बहुत आसान हो और गेस्ट को भी बहुत ही पसंद आए। तो बनाइए इस Paneer Shakshuka को, गेस्ट को तो पसंद आएगा ही, वो आपसे रेसिपी मांगे बिना भी नहीं रह पाएंगे। तो चलिए इस रेसिपी को हम बनाना शुरू कर लेते हैं। Hello everyone, welcome to kitchen lovers TV. Kitchen lovers TV channel में आप सबका हार्दिक स्वागत है। Paneer Shakshuka बनाने के लिए हमने यहाँ पे 250 ग्राम पनीर लिया है। आप चाहो तो दूध फाड़ के भी आप पनीर बना सकते हैं। यहाँ पे हम पनीर को ग्रेट करेंगे। आप चाहो तो पनीर को क्रम्बल भी कर सकते हैं। तो पनीर को हमने ग्रेट कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। तो सबसे पहले हम डाल रहे हैं आधा चम्मच नमक। आप अपने स्वाद अनुसार नमक डालिए। आधा चम्मच साबुत जीरा और आधा चम्मच काली मिरी हमने डाली है। और साथ में डालेंगे आधा चम्मच चिली फ्लेक्स और दो टेबलस्पून के करीब हमने हरा धनिया डाला है। अब इस पनीर को अपने हाथों से अच्छे से मसलना है, बिल्कुल जैसे हम रसगुल्ले बनाते हैं वैसे ही इसको मसलना है। इसका एक एक दाना गायब करना है और तब तक मसलना है जब तक पनीर एक स्मूथ डो के जैसा ना बन जाए। पनीर को आप जितना मसलोगे उतना ही हमारे कोफ्ते बहुत ही सॉफ्ट और फूले फूले से बनेंगे। तो यहाँ पे हमने दो से तीन बूंदें ऑयल की अपने हाथों पे मलेंगे, बस इस तरह से, और थोड़ा सा हम पनीर के ऊपर भी डैब करेंगे और यहाँ पे हम इसके बॉल्स बनाएंगे। तो पनीर के बॉल्स आप अपने हिसाब से बनाइए, छोटे या बड़े। यहाँ पे हम मीडियम साइज़ के बॉल्स बना रहे हैं। बस इस तरह से आप भी बॉल्स बनाइए, पर इसमें कोई क्रैक्स ना हो। क्रैक्स होंगे तो ये पनीर के बॉल्स ग्रेवी में ही बिखर जाएंगे। तो बस ये पहला हमने पनीर के बॉल बना दिए हैं। उसी तरह से हम दूसरे भी पनीर के बॉल्स बना देंगे। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ आप बिना सब्सक्राइब किए मत जाइए। बेल बटन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे आने वाले नए वीडियोस की सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो इस तरह से हमने सारे पनीर के बॉल्स बना दिए हैं। अगर आप छोटे-छोटे बॉल्स बनाएंगे तो पंद्रह बॉल्स बनेंगे और अगर आप मीडियम साइज़ के बॉल्स बनाएंगे तो यहाँ पे ग्यारह बॉल्स बने हैं। इसे आप चाहो तो मैदा और कॉर्नफ्लावर की स्लरी बना के आप इसे फ्राई कर सकते हो। मैं इसको ऐसे ही रहने देती हूँ। इसकी ग्रेवी तैयार करने के लिए हमने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, दो बड़े टमाटर और एक शिमला मिर्ची। यहाँ पे हमने एक कढ़ाई गरम करने को रखा है। इसमें हम एक कड़छी ऑयल डाल रहे हैं और इसके साथ में हम डाल रहे हैं एक चम्मच जीरा, अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची। चार पांच कली हमने लहसुन की ली है, एक हरी मिर्ची और आधा इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। इन सबको हम अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक इसमें खुशबू न आने लगे। इसके बाद हम डालेंगे प्याज को। प्याज को हमने बारीक बारीक काटा है। आप चाहो तो मोटे मोटे पीसेस में भी आप इसे काट सकते हैं, पर इसकी पेस्ट ना बनाएं। प्याज को हमें ज़्यादा लाल होने तक नहीं पकाना है। इस रेसिपी में हमें प्याज को उतना ही पकाना है कि ये प्याज हल्का सा कलर चेंज हो जाए, उतना ही इसे हमें पकाना है। तो ये देखिए, ये प्याज का कलर चेंज हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे शिमला मिर्ची को। तो यहाँ पे शिमला मिर्ची को भी हमने बारीक बारीक काट के रखा है। आप चाहो तो चॉपर में भी आप इसे काट सकते हैं। शिमला मिर्ची को भी हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, बस थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक ही इसे पकाना है। तो ये देखिए, प्याज और शिमला मिर्ची दोनों अच्छे से पक गए हैं। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालिए। आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डालें। यहाँ पे हमने तीखी लाल मिर्च डाली है। आप चाहो तो कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। आप देख सकते हैं इसमें हमने कोई ज़्यादा मसाले नहीं डाले हैं, बस बेसिक मसाले ही हमने इसमें डाला है और इन सबको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब इसमें हम डालेंगे टमाटर को। तो यहाँ पे हमने टमाटर को मिक्सर में पीस के इसकी प्यूरी बनाई है। आप चाहो तो टमाटर को काट के भी आप इसमें डाल सकते हैं। कटे हुए टमाटर को टाइम लगता है पकने के लिए, तो हो सके तो आप इसकी प्यूरी बनाकर ही आप इसमें डालें। अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची, प्याज, टमाटर और बेसिक मसालों को हमने अच्छे से भून लिया है। अब इसमें हम डालेंगे आधा कप पानी। पानी डालने के बाद इसे मिक्स करेंगे और गैस को हम लो करके तीन से चार मिनट के लिए पकाएंगे। चार मिनट के बाद इस ढक्कन को हम खोल देंगे और आप देखिए ये मसाला बहुत अच्छी तरह से पक गया है। इस मसाले को हम मिक्स करेंगे और इसके बाद में हम डालेंगे बाकी के बचे हुए इंग्रेडिएंट्स को। तो यहाँ पे हम ले रहे हैं कस्तूरी मेथी। इसको हमने रोस्ट कर लिया है। ये एक टेबलस्पून कस्तूरी मेथी है। कस्तूरी मेथी डालने से स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। और यहाँ पे हम डाल रहे हैं एक चम्मच गरम मसाला। इन सारे मसालों को हम बैलेंस करने के लिए एक टेबलस्पून टमाटो केचप डाल रहे हैं। अगर आपके पास टमाटो केचप ना हो तो आप एक चम्मच चीनी डाल सकते हैं। यहाँ पे हमने दो टेबलस्पून घर की मलाई डाली है। आप चाहो तो इसमें फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं। सबके पास फ्रेश क्रीम नहीं होती है तो घर की मलाई तो सबके पास होती है। तो इन सारे मसालों को हम एक बार फिर से मिक्स कर दिया है। अब इस ग्रेवी को हम ढक के बिना पानी डाले धीमी आंच पे तीन से चार मिनट के लिए पकाने को रखेंगे। तो ये हमारा चार मिनट हो गया है और आप देख सकते हैं कि ये ग्रेवी काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। बस इसे हम थोड़ा सा स्पैटुला से बस इस तरह से मैश करेंगे। आप चाहो तो आलू मैशर से भी आप इसे मैश कर सकते हैं। इससे क्या होगा, ग्रेवी देखने में एकदम रिच और इसका टेक्सचर एकदम स्मूथ होगा। तो इसे हमने मैश कर लिया है। अब इसमें हम डाल रहे हैं आधा कप पानी। गैस की फ्लेम को हमने हाई पे रखा हुआ है और इसे हम मिक्स कर लेंगे। जब इसमें अच्छे से उबाल आएंगे तो इसके बाद हम इसमें कोफ्ते डाल देंगे। तो ये ग्रेवी काफ़ी उबल रही है, इसमें हम कोफ्ते डालेंगे। तो फ्रेंड्स, मैं आपसे क्षमा मांगती हूँ, जब हमने कोफ्ते डाले थे तो हमारी कैमरा ऑफ हो गया, इसके लिए हमें बेहद खेद है। इसे हम ढक के पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पे पकाएंगे जब तक ये कोफ्ते अच्छे से पक ना जाएं। तो ये हमारा पाँच मिनट हो गया है। अब इस लिड को हम खोलते हैं और आप देख सकते हैं इसमें एक भी कोफ्ता फटा हुआ नहीं है। ये एकदम नरम और सॉफ्ट सॉफ्ट कोफ्ते बन गए हैं। जिस अफ्रीकन रेसिपी एग शाकशुका से हमने इंस्पायर होके बनाया है उसमें भी चीज़ डाली जाती है। तो हमने यहाँ पे चीज़ का क्यूब लिया है और इसको हम ग्रेट करके एक एक कोफ्ते में हम डालेंगे। आप चाहो तो चीज़ की जगह आप पनीर को भी आप इसमें ग्रेट करके बस इसी तरह से आप डाल सकते हैं। और इसके बाद में हम डाल रहे हैं चिली फ्लेक्स को। चिली फ्लेक्स ना हो तो आप थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर भी आप इसके ऊपर बस इस तरह से स्प्रिंकल कर सकते हैं। और अब इसमें हम डालेंगे ऑरिगेनो सीजनिंग। तो ऑरिगेनो सीजनिंग भी हम इसमें इस तरह तरह से स्प्रिंकल करेंगे। यहाँ पे हमें दो सैशेट ऑरिगेनो सीजनिंग लगे हैं। आप आधा चम्मच ऑरिगेनो सीजनिंग डाल सकते हैं। इसे ढक के तीन से चार मिनट के लिए धीमी आंच पे इसे पकाएंगे। चार मिनट के बाद आप देख सकते हैं कोफ्ते काफ़ी फूल गए हैं और इसकी खुशबू क्या आ रही है, एकदम लाजवाब। गैस बंद करने के बाद दो मिनट के बाद आप इसे परोसें तो ये ग्रेवी भी काफ़ी थिक हो जाएगी। तो ये कोफ्ते को हम प्लेट में सर्व करते हैं और आप देख सकते हैं कि ये कोफ्ते काफ़ी फूले फूले से और एकदम बढ़िया हमारे कोफ्ते बन गए हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो ही आप इसे लाइक कीजिए। अगर आपको अच्छी ना लगे तो आप इसको डिसलाइक भी कर सकते हैं और कमेंट बॉक्स में इसका रीज़न हमें ज़रूर लिखिए ताकि अपनी गलती को हम सुधार सकें। फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।